दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। बेल आइकॉन बटन को दबाएँ ताकि मेरा वीडियो आपको सबसे पहले मिले। सपनों का संबंध कहीं ना कहीं आपके मन और आपकी चाहतों से होता है, ऐसा विज्ञान कहता है। जबकि प्राचीन काल से चली आ रही मान्यताओं के अनुसार सपने आने वाले शुभ और अशुभ फलों के बारे में बताते हैं। कुछ सपने ऐसे हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि इनको देखने का मतलब घर में आने वाली बड़ी खुशी है। तो आइए मैं आपको उन सपनों के बारे में बताती हूँ जो आपके घर में खुशियाँ लेकर आने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप सपने में सांप देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके घर में नए मेहमान का आगमन हो सकता है, यानी आपके घर में संतान का जन्म हो सकता है। यह सपना धन लाभ का भी सूचक होता है। तो दोस्तों, सपने में अगर आप सांप को देखते हैं तो सांप एक अच्छा सूचक माना जाता है सपने में देखने का। अगर आप सपने में अनार देखते हैं तो अनार का फल देखने का मतलब है कि आपको धन लाभ होने की संभावना है और आपको जल्दी संतान प्राप्ति भी हो सकती है। यदि आप सपने में किसी पेड़ पर आम लदे हुए देखते हैं या पेड़ पर बहुत सारे आम देखते हैं तो यह संकेत है कि आपके घर में कोई खुशखबरी आने वाली है, जो कुछ भी हो सकती है। सपने में यदि आप इमली देखते हैं, इमली का पेड़ या किसी को इमली खाते हुए देखने का मतलब है कि आपके घर में बच्चे की किलकारी गूंजने वाली है। दोस्तों, अगर आप सपने में छोटे बच्चे को खेलते हुए देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी और आपको बहुत जल्द ही संतान प्राप्ति का योग बनने वाला है। महिलाओं का सेब खाते हुए देखने का मतलब है कि खुशखबरी आने वाली है, वह माँ बन सकती हैं। गोद में और फलों की टोकरी देखने का मतलब होता है कि आपको संतान प्राप्ति होने वाली है, अर्थात सेब देखना बहुत शुभ माना जाता है। यदि आप सपने में दर्पण देखते हैं तो दोस्तों, दर्पण देखना बहुत शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि दर्पण सपने में देखने का मतलब होता है कि आपको संतान सुख मिलने वाला है। सपने में यदि आप लाल फूल देखते हैं, कोई भी लाल फूल देखते हैं तो वो अच्छा शगुन माना जाता है। इसका मतलब होता है कि आपको संतान सुख मिलने वाला है। अगर आप सपने में हरा भरा खेत या हरियाली देखते हैं तो यानी धन और सुख का समय आने वाला है। यह संतान प्राप्ति का भी सूचक माना जाता है। दोस्तों, हरियाली चाहे सपने में हो चाहे असल ज़िंदगी में, सब हरियाली बहुत अच्छी लगती है। सपने में नाखून का बड़ा हुआ देखना अच्छा शगुन माना जाता है। यह स्वप्न बताता है कि आपको कहीं से धन लाभ होने वाला है। निसंतान दंपति को संतान सुख का संकेत होता है यह सपना।